स्मार्ट स्टडी तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं बोर्ट मार्च जो कि सिंप्ली का एक रूल है तो चलिए हम देखते हैं सिंप्लिफाई तो सिंप्लिफाई का मैंने यहां पर एक क्वेश्चन दिया है 15-4 into 3 अब आप लोगों को यह देखते हैं मन में क्वेश्चन आता होगा कि हम पहले into करें या फिर minus करें तो हम इसे दो बार करके देख लेंगे पहले वाले में पहले minus कर लेंगे दूसरे वाले में पहले into कर लेंगे तो चलिए हम इसे बना लेते हैं, 15-4, 11, 11 into 3, 33 अब हम दूसरे बाले में देख लेते हैं, 15-4 into 3, 4 into 3, 12, 15-12, 3 अब इन दोनों में से जो है, हमारा ये वाला एंसर सही है, और क्यों सही है, कैसे सही है, ये हम बोर्ड मास में जानेंगे तो चलिए, अब हम बोर्ड मास देखते हैं, बोर्ड मास का यहां पे फुल फ्रॉम लिखा हुआ है अब अगर आप लोगों को कोई मैट का सिंप्लिफाइ दिया हुआ रहे है, तो आप लोगों को बोर्ड मास रूल की हिसाब से चलना होगा, ब्रैकेट, अगर पहले हम लोगों को ब्रैकेट सॉल्फ करना होगा, उसके बाद आप सॉल्फ करना होगा, उसके बाद मंटिप्लिकेशन सॉल्फ करना होगा, उसके बाद सॉल्फ करना होगा, उसके बाद सॉल्फ करना होगा, पहले B, फिर O, फिर D, फिर M, फिर A, फिर S तो चलिए अब हम एकार मैस बनाते हैं अब हम बोर्ड मास के चार क्वेस्चन देखेंगे चारो अलग अलग तरह के तो चलिए अब हम फिर्स्ट क्वेस्चन देख लगते हैं 3 into 12 minus 8 divide 4 इसमें क्या? bracket, bracket नहीं है, O, off, off भी नहीं है divide, divide है तो चलिए हम पहले divide कर लेते हैं तो 8 divide 4 तो होगा तो 2 आयागा यहाँ पे तो में लोग यहाँ पे जो बचा वो लिख लेते हैं माइनस 2 अब multiply, multiply है तो multiply कर लेते हैं तो बहुत 3 जा 30 से माइनस 2 और यहाँ हम लोग माइनस कर देंगे तो 34 आ जाएगा अब चलिए हम लोग दूसरा question देख लेते हैं तो चलिए हम लोग दूसरा question देख लेते हैं माइनस 3 इंटो टू प्लस 4 डिवाइड टू एट माइनस 3 तो पहले है ब्रैकेट इसमें भी नहीं है और नहीं है डिवाइड डिवाइड है और डिवाइड टू तो यहाँ पर टू आएगा तो पहले टू लिख लेते हैं और उसके बाद अब यहाँ पर यही बाला उतार देंगे एट माइनस 3 इंटू 2 प्लस 2 यह दोनों को तो भटा देंगे अब क्या मंटिप्लाई मंटिप्लाई है 3 तू जा 6 तो 8 माइनस 6 प्लस 2 अब एड एड तो एड तो हम लों कर लेंगे 6 और 2 8 8 माइनस 8 और 8 माइनस 8 होगा तो जीरो ही आएगा तो यह आजाएगा हमारा एंसर तो चलिए वागे का दो प्वेस्चन देखते हैं 8 इंटो 4 माइनस 8 दिवाइड 2 अफ 2 तो अब इसमें ब्रैक बी फुर ब्रैके ब्रैके तो इसमें है ने वो फुर आफ तो आफ इसमें है तो यहाँ पर मैंने क्या बताया था इंटो और आफ दोनों हैं तो पहले आफ करेंगे उसके बाद इंटो करेंगे 2 इंटो 2 तो तो जा 4 तो 8 इंटो 4 माइनस 8 दिवाइड 4 अगर D से दिवाइड दिवाइड तो है यहाँ पर तो 8 दिवाइड 4 तो क्या होगा? 2 एट इंटो 4 माइनस 2 ठीक है अब क्या? मैंटिप्लाइड तो मैंटिप्लिकेशन 8 इंटो 4 तो 32 32 माइनस 2 तो यहाँ पर आजाएगा 30 हमारा एंसर त्रीका हो जाएगा 30 अब चलिए हम फूर्थ क्विस्टिन देखते हैं 2 प्लस 8 प्लस 3 इंटो 4 आफ 2 प्लस 5 अब इसमें ब्रैकेट तो है तो प्लाइड ब्रैकेट वाला प्लस कर लेंगा तो 8 प्लस 3 8 9 10 11 तो 2 प्लस 11 इंटो 4 आफ 2 प्लस 5 यह आगया अब ओ आफ तो इसमें है तो चलिए अब आफ वाला पहले कर लेते हैं 4 इंटो 2 तो 8 आएगा तो 2 प्लस 11 इंटो 4 इंटो 8 और 8 प्लस 5 तो अब इसमें दिवाइड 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 तो इसमें है नहीं तो एम फोर मन्टिप्लिकेशन मन्टिप्लिकेशन इसमें है तो 11 इंटो 8 आगे वाला से इंटो होता है तो 11 इंटो 8 तो 88 टू प्लस प्लस 5 अब यह हो गया तो इसमें ए प्लस टू एटीनाइन और नैंटी तो हम लोग का बोडमा से अप्रम कम्प्लीट हो गया है अगर आप लोगों कोई कोई डाउट है तो आप कमेंट सेकते हैं अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को सबस्क्राइब कर दो